Hello guys, welcome back to my channel. हम इस कोर्स को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और आज हम पढ़ते हैं HTML iframes के बारे में कि HTML iframes क्या होते हैं। देखिए, iframes भी एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको हम बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं बिना कुछ टाइम वेस्ट किए हुए। तो मैं अपने टाइटल को फटाफट चेंज कर देता हूँ। मैं लिख देता हूँ इसमें HTML iframes। मैंने इसको सेव किया और हम कर लेते हैं अपने लाइव सर्वर को ऑन, और हमारा लाइव सर्वर ठीक ठाक स्टार्ट हो चुका है। ठीक है गाइस, तो चलिए देखिए आई स्टार्ट करते हैं iframes. iframes मोस्टली होते हैं, देखिए iframes को कहते हैं इनलाइन फ्रेम्स। और मैं अगर एकदम सरल भाषा में, एकदम सिंपल लैंग्वेज में अगर आपको बताऊं कि iframes क्या होते हैं, तो web page within a web page means अगर आपको कोई वेब पेज है उसके अंदर आपको कोई और अपने वेबसाइट का वेब पेज इंक्लूड करना है तो एक फ्रेम के अंदर हम इसको इंक्लूड करते हैं, तो उन्हीं को हम iframes कहते हैं। फॉर एग्जांपल देखिए, एक फोटो फ्रेम है, आपके घर में फोटो फ्रेम होगी, फोटो फ्रेम है, उसके अंदर अभी आपने फोटो नहीं डाली है, आपके एक रूम है उसके अंदर एक फोटो फ्रेम है बट आपने उसमें फोटो नहीं इंसर्ट करी है। सेम iframe भी है, अगर आई iframe आप क्रिएट करते हैं, टैग लगाते हैं अपने वेब पेज में, तो एक आप एक स्पेस क्रिएट करते हैं, उसके अंदर आप चाहे तो कोई भी वेब पेज उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। ठीक है गाइस, तो देखिए जो iframes का जो आपका टैग होता है वो होता है iframe. VS Code ने ऑटोमेटिकली आपको सजेशन दे दिया। तो iframes में देखिए आपका एट्रीब्यूट है सोर्स, एक है फ्रेम बॉर्डर। मैंने उसको सेव किया और जैसे मैं आपको ले चलूँगा अपने ब्राउज़र में तो आप देखेंगे कि यहाँ पे कुछ भी शो नहीं हो रहा है, ऑब्वियसली क्योंकि हमने अभी तक कुछ भी इसमें मेंशन नहीं किया है। बट फ्रेम बॉर्डर को अगर मैं वन कर देता हूँ, अभी जीरो था, अभी मैंने इसको वन ट्रू कर दिया, मैंने इसको सेव किया तो आप देखिए यहाँ पे एक बॉर्डर बन के आ चुका है। ठीक है गाइस, तो ये स्पेस है। अब इसके अंदर हम कोई भी वेब पेज इंक्लूड कर सकते हैं, वो हम करेंगे सोर्स में। अब सोर्स में इंक्लूड करने के लिए हमारे पास वेब पेज होना चाहिए कोई और। देखिए हमने लास्ट चैप्टर में टेबल्स के बारे में पढ़ा था, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे आ, मैंने टेबल्स के बारे में पढ़ाया था, तो यहाँ पे डेफिनेटली टेबल्स का just a second let me check, या देखिए टेबल्स फॉर HTML मैंने लास्ट चैप्टर में पढ़ाया था। तो इस वेबसाइट को हम अपने इस वेब पेज के अंदर इंक्लूड करेंगे। ठीक है गाइस, अब इसका जो सोर्स है वो है tables dot H T M L, जो आपका लिंक है। तो मैं इसमें लिख देता हूँ tables dot H T M L. ठीक है, मैंने इसको सेव किया। अब सेव करने के बाद अब मैं जैसे ब्राउजर की तरफ जाऊंगा तो आप देखिए जो इस टेबल्स डॉट HTML में जो कोड किया गया था वो यहाँ पे इसके अंदर इंक्लूड हो गया। तो ये होता है आपका web page within a web page. आप चाहे तो अपनी वेबसाइट का कोई भी वेब पेज इंक्लूड कर सकते हैं अपने किसी भी वेब पेज के अंदर। अब देखिए iframes में दो एट्रीब्यूट हमने पढ़े, सोर्स के बारे में और एक फ्रेम बॉर्डर के बारे में। हमारे पास दो और एट्रीब्यूट होते हैं मेंस, हाइट और विड्थ। अगर हम अपने iframe का हाइट और विड्थ भी एडजस्ट कर सकते हैं। अब देखिए अभी ये डिफॉल्ट आपका यहाँ पे हाइट और विड्थ सेट है, तो आप चाहे तो इसको बड़ा छोटा भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे मेंशन कीजिए हाइट, फॉर एग्जांपल मैंने किया 500 पिक्सल्स और मैंने विड्थ भी यहाँ पे चेंज कर दिया। मैंने यहाँ विड्थ भी 500 पिक्सल्स मैंने यहाँ पे इसको सेट कर दिया है। तो मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद हम दोबारा चलेंगे तो आप देखिए ये जो है फ्रेम का बॉर्डर आपको थोड़ा सा इतना बड़ा दिख रहा है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बॉर्डर, अगर नहीं देख पा रहे तो मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे फ्रेम का बॉर्डर यहाँ पे, यहाँ पे आपको बड़ा शो हो रहा होगा, तो यही साइज़ है, लेकिन हमारे वेब पेज में सिर्फ इतना सा ही डेटा था तो आपको ऑब्वियसली इतना ही शो हो रहा है। तो ये काम है हाइट और विड्थ। ये आप चाहे तो स्टाइलिंग सी एस एस के थ्रू भी कर सकते हैं या तो यहाँ पे एट्रीब्यूट दे के भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सी एस एस के थ्रू ही जो भी स्टाइलिंग पार्ट है अब उसको आप सी एस एस पे ही छोड़िए, उसको आप अलग ही रखिए। और इसमें देखिए एक और एट्रीब्यूट है टाइटल। देखो टाइटल से ही आपको पता चल गया होगा कि इसका टाइटल हमें यहाँ पे मेंशन करना है। बट टाइटल का जो मेन यूज़ होता है वो होता है स्क्रीन रीडर से। अगर कोई स्क्रीन रीडर के थ्रू अगर आपकी वेबसाइट को रीड कर रहा है तो वहाँ पे हम टाइटल में मेंशन कर सकते हैं कि ये इसके अंदर iframe के अंदर कौन सा वेब पेज इंक्लूड है। तो means web frame for example मैंने टेबल्स इंक्लूड किया तो मैं मेंशन कर सकता हूँ this is the iframe for tables, यहाँ पे मेंशन कर सकता हूँ, सेव कर सकता हूँ। तो ऐसा कोई इशू नहीं है। आप कोई भी आपका अगर iframe के अंदर कोई भी वेबसाइट आप इंक्लूड कर रहे हैं तो टाइटल जरूर मेंशन कीजिएगा। तो ये मैंडेटरी नहीं है बट इसकी अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए, आपको यहाँ टाइटल मेंशन करना होगा। अब आप चाहे तो अपने iframe जो है इसमें एक और एट्रीब्यूट आता है आपके पास। देखिए ज़्यादा एट्रीब्यूट्स नहीं है, आपको बिल्कुल भी याद करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कहीं भी कोई भी डाउट आता है आपको, अगर आप भूल भी जाते हैं तो देखिए रटिए मत। अगर आपको भूल जा रहे हैं तो हमारे गूगल बाबा जी हैं, आप गूगल बाबा में जाइए, उनसे पूछिए तो आपको हर सवाल का जवाब वहाँ पे मिल जाएगा। तो देखिए रटने की कोशिश कभी मत कीजिएगा, कोई भी प्रोग्रामिंग हो तो उसको रटिएगा मत। तो देखिए इसका अब हम नेम सेट करेंगे। अब इसका नेम सेट फॉर एग्जांपल हमने किया tables iframe, tables frame, ठीक है, टेबल्स फ्रेम मैंने इसका सेट किया नेम। अब मैंने इसका नेम क्यों सेट किया है, अब इसका एक और बहुत बढ़िया यूज़ है वो मैं आपको करके दिखाता हूँ। इसके लिए हमें एक और वेब पेज चाहिए, तो मैं एक और वेब पेज यहाँ से आपका इमेजेस, तो ठीक है, मैं एक और web page images dot H T M L यहाँ पे इंक्लूड कर लेता हूँ। देखिए अब अभी तो इस iframe के अंदर tables dot H T M L वाला वेब पेज इंक्लूड है, बट बाय डिफॉल्ट देखिए अगर आप यहाँ इंक्लूड नहीं कर रहे हैं या अगर यहाँ पे कोई और वेब पेज इंक्लूड है और आप उसको चेंज करना चाहते हैं किसी और बटन के थ्रू या कहीं और आप एक्शन परफॉर्म कर रहे हैं तो यहाँ पे चेंज हो जाए, तो उसके लिए यहाँ पे नेम हमें मेंशन करना जरूरी है। अब इसको फॉर एग्जाम्पल मैं आपको देखिए एग्जाम्पल के तौर पर समझाता हूँ, आपको यूं समझ में आ जाएगा। देखिए अब मैंने ए एंकर टैग लगाया। अगर आपने एंकर टैग के बारे में बिल्कुल नहीं पता है, आप अगर बिगनर हैं तो मैंने ऑलरेडी एंकर टैग के बारे में एक चैप्टर ऑलरेडी बना के रखा हुआ है, आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाके वहाँ पे देख सकते हैं, या तो मैं ऊपर आई बटन में भी इसको लिंक इंक्लूड कर दूंगा, तो आप उस पर क्लिक करके जाके देख सकते हैं। देखिए A H R F, H R F के अंदर हमें वो वेब पेज इंक्लूड करना है जो हम अगर इस पे, इस लिंक पे क्लिक करेंगे, इस लिंक पे जिसका जो भी हम नाम देंगे, इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो इस iframe में ओपन हो जाए। तो देखिए मैंने यहाँ पे इमेजेस तो html जिसमें हमने ऑलरेडी कोड किया हुआ है, एक इमेज है इसके अंदर, तो इसमें मैं images dot H T M L include कर दिया मैंने, ठीक है। अब इसको हम इससे iframe से कैसे लिंक करेंगे अपने एंकर टैग को, तो उसके लिए हमारे पास देखिए एंकर टैग में एट्रीब्यूट होता है, अगर आपको पता होगा टारगेट एट्रीब्यूट। टारगेट एट्रीब्यूट वैसे नॉर्मली बाय डिफॉल्ट करता है कि अगर आप यहाँ पे ब्लैंक अंडरस्कोर ब्लैंक लिख रहे हैं तो ये आपका न्यू टैब में जाके ओपन होता है किसी भी ब्राउजर में। बट अगर टारगेट में, इस टारगेट एट्रीब्यूट के अंदर अगर आप iframe का नेम लिख रहे हैं, iframes का नेम देखिए टेबल्स फ्रेम है, ठीक है, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गो टू इमेजेस, ठीक है। For example go to images मैंने लिखा, मैंने इसको सेव किया यहाँ पे। अब सेव करने के बाद देखिए ब्राउजर में आपका यहाँ पे गो टू इमेजेस आपको यहाँ शो हो रहा है। जैसे ही मैं इस गो टू इमेजेस में क्लिक करूंगा तो ये इसका जो डेटा है, ये जो वेब पेज है टेबल्स और html से, आपका ये चेंज हो जाएगा images dot H T M L पे। फॉर एग्जाम्पल देखिए मैंने यहाँ पे इसको क्लिक किया तो आपका ये डेटा यहाँ पे चेंज हो गया। इसके अंदर मैंने अनस्प्लैश करके जो आपको फ्री इमेजेस प्रोवाइड कराती है रैंडम, तो मैंने इसमें रोड कीवर्ड डाला हुआ था, तो आपको यहाँ पे रोड कीवर्ड की ही वेबसाइट यहाँ पे शो हो रही है। तो देखिए यही काम है आपका, तो आप डायनेमिक यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं इस, इस पे क्लिक करके। तो गाइस देखिए जितने भी एट्रीब्यूट मैंने इसमें आपको मेंशन करें वही आपको मोस्टली याद होने चाहिए। इसके अलावा अगर आपको कोई यूज़ है, कोई एट्रीब्यूट है, तो हमारे गूगल बाबा है, वहाँ जाके आप सर्च कर सकते हैं। तो देखिए मेनली इसमें सोर्स है, फ्रेम बॉर्डर, अगर आप बॉर्डर देना, अगर मैं इसको जीरो कर दूंगा तो यहाँ आपको बॉर्डर शो नहीं होगा। देखिए यहाँ पे आपको कोई बॉर्डर शो नहीं हो रहा है।
आप हाइट चेंज कर सकते हैं, विड्थ चेंज कर सकते हैं, टाइटल जरूर मेंशन कीजिएगा। जो भी स्क्रीन रीडर है अगर वो आप वेबसाइट में विजिट करते हैं तो उनको आप बता सकते हैं कि कौन सा iframe है, इसके अंदर क्या इंक्लूड है। और वैसे ही नेम अगर आप मेंशन कर रहे हैं तो अगर किसी से लिंक करना चाहते हैं कि एंकर टैग में यहाँ पे क्लिक करके iframe में आप कोई और वेब पेज ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पे नेम इस पर मेंशन कर सकते हैं। तो जो आप नेम पे मेंशन करेंगे वही आपका टारगेट एट्रीब्यूट में आपको मेंशन करना है। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही गाइज। मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा प्रॉपर, मैंने एकदम बिल्कुल इजी लैंग्वेज में आपको समझाया है। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो गाइज प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इस चैनल में ऐसी ही वीडियो आती रहेंगी। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है प्रोग्रामिंग से रिलेटेड या html से रिलेटेड या कोई भी प्रोग्रामिंग से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में आकर लिख सकते हैं। मैं हर एक कमेंट का 100% रिप्लाई करूंगा। So thank you so much for watching guys and मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।